आज जो कोयले से भरी इस ट्रेन को लेके निकल गया, ट्रेन भी उसकी और कोयले का ये धंधा भी उसका। हम गुंडे हैं, ना आज तक किसी के हाथ आए हैं और ना आएंगे।
तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म gunday, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी irrfan khan इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं-कहीं ट्रैक से उतर जाती है। चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। gunday में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। irrfan khan जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म gunday अपने मूल विचार से ही गलत है।
बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है।
वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडर कवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most awaited film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं।
दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, न गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है।
डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मज़ा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है।
निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वे प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है, ये जिंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे।
अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणबीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है।
ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है, इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियां लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियां। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था।
बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया।
फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडर कवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most awaited film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के।
फ़िल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियाँ सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फ़िल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालाँकि फ़िल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फ़िल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास ज़फ़र अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फ़िल्म का डायरेक्शन फ़िल्म की सबसे कमज़ोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास ज़फ़र द्वारा निर्देशित फ़िल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फ़िल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फ़िल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फ़िल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फ़िल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास ज़फ़र ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फ़िल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फ़िल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फ़िल्म है जो हिंदी फ़िल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फ़िल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फ़िल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फ़िल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास ज़फ़र की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ़ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फ़िल्म का गीत संगीत मधुर और फ़िल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फ़िल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह ज़िंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है। चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक मिनट की फ़िल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फ़िल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी ज़रूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियाँ बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं, जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फ़िल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फ़िल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फ़िल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फ़िल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुँह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है? जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ, मुँह पर कालिक पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है। सिर्फ़ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फ़िल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास ज़फ़र के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नज़र आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नज़र आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फ़िल्म में दर्जन भर बार ज़ोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, ज़फ़र ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई, उन दृश्यों में कबूतर ज़रूर उड़ाए हैं। फ़िल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यह उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फ़िल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमज़ोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडर कवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फ़िल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फ़िल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फ़िल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है।
वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most awaited film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है।
स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है, इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियां लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियां। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता।
इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है।
सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहां जहां हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं, और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणबीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला ना हो, ना गाढ़ापन ही gunday की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म gunday, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं-कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। gunday में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा।
फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहां गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी जमीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, पर दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये जिंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले, पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहां जहां हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है।
वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडर कवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most awaited film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं।
दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, न गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है।
डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मज़ा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है।
निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये जिंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे।
अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणबीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है।
ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है, इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छेड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था।
बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया।
फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहां जहां हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के।
फ़िल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियाँ सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फ़िल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालाँकि फ़िल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फ़िल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास ज़फ़र अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फ़िल्म का डायरेक्शन फ़िल्म की सबसे कमज़ोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास ज़फ़र द्वारा निर्देशित फ़िल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फ़िल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फ़िल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फ़िल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फ़िल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास ज़फ़र ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फ़िल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फ़िल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फ़िल्म है जो हिंदी फ़िल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फ़िल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फ़िल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फ़िल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास ज़फ़र की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ़ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, न गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फ़िल्म का गीत संगीत मधुर और फ़िल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फ़िल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है। चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी irrfan khan आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि irrfan khan के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी हैं, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे।
जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी।
गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है, इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला ना हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छेड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं।
gunday में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म gunday अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई gunday वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। gunday प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है।
फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है, ये जिंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता, एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणबीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की gunday में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, न गाढ़ापन ही gunday की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म gunday, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है। चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। gunday में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा।
फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गए कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, पर दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है। आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है।
वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडर कवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most awaited film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं।
दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है। इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, न गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छोड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है।
डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मज़ा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था। बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं, वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान आता है।
निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है, ये जिंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया। फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यह उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे।
अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणबीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बाखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वही फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमजोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है।
ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। बाद में पता चलता है कि दुश्मनी तो गलत महफी में हो गई थी। गुंडे कुछ ऐसी ही फिल्म है जो हिंदी फिल्मों के सारे आजमाए फार्मूलों को फिर से इस्तेमाल करती है। फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद फिल्म देखते समय रोमांच, थ्रिल और आनंद आना स्वाभाविक है, क्योंकि लंबे समय से ऐसी फिल्में नहीं आई हैं। अली अब्बास जफर की गुंडे में सब कुछ गाढ़ा है, इतना गाढ़ा है कि अत की वजह से उसका स्वाद कभी कभी कड़वा लगता है। इमोशन, एक्शन, दुश्मनी, दोस्ती, नाच गाना और डायलॉग डिलीवरी तक में निर्देशक की तरफ से पूरी टीम को हिदायत है कि कुछ भी हल्का और पतला न हो, ना गाढ़ापन ही गुंडे की खासियत है। संवादों को संजय मासूम ने गाढ़ा किया है। एक इरफान खान और दूसरी प्रियंका चोपड़ा ने इस गाढ़ेपन में भी अपनी पहचान नहीं छेड़ी है। फिल्म का गीत संगीत मधुर और फिल्म के विषय और किरदारों के अनुकूल है। इरशाद कामिल और सोहेल सेन ने शब्द और धुन के साथ मशहूर और सार्थक प्रयोग किए हैं। तूने मारी एंट्रियाँ लेकिन दिल में नहीं बजी घंटियाँ। कुछ ऐसी ही है मोस्ट वांटेड फिल्म गुंडे, जिसमें जूनियर हीरो और सीनियर हीरोइन का प्रेम त्रिकोण है। लंबे समय बाद स्क्रीन पर यारी दोस्ती दिखाने की कोशिश की गई थी। साउथ की रीमेक न बनाकर बॉलीवुड की अपनी ओरिजिनल फिल्म बनाई थी। युवा सितारों को एकदम अलग अंदाज में दिखाने की दिशा में कदम था, लेकिन ढाई घंटे लंबी फिल्म की कहानी और डायरेक्शन के मामले में जरूर उलझन में डाल देती है। फिल्म में जिस तरह के करिश्मे की उम्मीद थी, उस पर सौ फीसदी खरी नहीं उतरती है। फिल्म में दो दोस्त विक्रम और बाला यानी रणवीर और अर्जुन हैं। वक्त के मारे हैं, बेसहारा हैं, मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। मजबूरी में गैर कानूनी धंधों में लग जाते हैं। इसी तरह जिंदगी चलती है और बड़े सरगना बन जाते हैं। कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा आती है और दोनों के दिलों में घंटियां बजाती है। डॉन टाइप हीरो उनके आगे पीछे मंडराने लगते हैं। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान इन दोनों को पकड़ने की जुगत में दिन रात एक करने लगते हैं। फिर चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है और दोनों पुलिस से भागते हैं। कई तरह के सच सामने आते हैं और डायरेक्टर को लगता है कि वह आपको सीट पर खड़ा कर देगा, लेकिन कहानी कहीं कहीं ट्रैक से उतर जाती है, चीज़ें आसानी से गले नहीं उतरती। फिल्म में रणवीर सिंह कुछ भी नया नहीं करते हैं। गोलियों की रासलीला रामलीला में वे अपना बेस्ट दे चुके हैं। गुंडे में उनका कुछ विस्तार ही नजर आता है। वे चहकते हैं, हंसाते हैं और एक्शन भी करते हैं, लेकिन दिल में नहीं उतरते हैं। अर्जुन कपूर की इश्कजादे और औरंगजेब के बाद यह तीसरी फिल्म है। उन्हें अभी अपनी प्रेजेंसी पर थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। उन्होंने लगातार तीसरी फिल्म एंग्री यंग मैन के तौर पर दी है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती है। प्रियंका चोपड़ा अपने तराशे हुए बदन और मादक अदाओं से फिल्म में काफ़ी कोशिश करती नजर आती है, लेकिन इसे उनकी फिल्म नहीं कहा जा सकता। इरफान खान जितना समय रहते हैं ठीक लगता है। फिल्म की यूएसपी इसके संगीत को कहा जा सकता है। गाने बेहतरीन हैं, तीनों की टिकड़ी मजा नहीं दिलाती। फिल्म वैलेंटाइन डे के मौके पर रिलीज हुई थी, लेकिन वैलेंटाइन डे का सिनेमा तो कतई नहीं था।
बेशक शोले जिससे दोस्ती की उम्मीद कर रहे दर्शकों को निराशा हो सकती थी, लेकिन इसे अली की अच्छी कोशिश कह सकते हैं। बाकी जनता जनार्दन सब जानती है। अगर कोई बांग्लादेश में किसी का कत्ल करके यहाँ भाग आए तो उसकी ये उम्मीद ठीक है कि हमारा सिस्टम उसे बचा लेगा, उसे पालेगा पोसेगा, सिर पर बैठा लेगा। अगर सिस्टम ने ऐसा नहीं किया और यहाँ उसकी ज़िंदगी कठिन हुई तो वह सिस्टम से नाराज़ होकर गुंडा बन जाएगा, फर्जी राशन कार्ड से वैध नागरिक बन जाएगा। निर्देशक अली अब्बास जफर की फिल्म गुंडे अपने मूल विचार से ही गलत है। बांग्लादेशी शरणार्थियों के साथ उनकी संदिग्ध संवेदनाओं को अगर सही मानो तो वे नेता कौन से गलत हैं जो इन्हें लेकर वर्षों से वोट की रोटी सेकते आए हैं। जफर की पॉलिटिक्स गलत है और उनकी फिल्म बेकार। कहने को उन्होंने 1970 से 1980 के दशक का सिनेमा पर्दे पर उतारा है, लेकिन उस सिनेमा में अन्यायी खलनायक हुआ करता था, वह वहाँ गायब है। जफर भूल गया कि उस जमाने में अगर हीरो सिस्टम से लड़ता था तो वह हमारी ज़मीन का होता था, अपने लोगों के लिए लड़ता था। जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही वैलेंटाइन डे पर रिलीज हुई गुंडे वैलेंटाइन के लिए नहीं थी। गुंडे प्यार की कहानी नहीं है। दो दोस्त जिस एक लड़की के प्यार में पड़ते हैं वह पुलिस की अंडरकवर एजेंट निकलती है। दोनों धोखा खाते हैं। एक सौ चौवन मिनट की फिल्म की शुरुआत बहुत ही कमज़ोर है। बाला यानी अर्जुन कपूर और विक्रम यानी रणवीर सिंह का बचपन सैकड़ों फिल्मों की घिसी हुई कार्बन कॉपी है। बच्चों पर अत्याचार होता है और वह गुंडे बन जाते हैं। बांग्लादेश बनने के दिनों 1971 में दोनों ढाका के रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और एक मिलिट्री अफसर की हत्या कर रेल में बैठ के कलकत्ता आ जाते हैं। यहाँ वे कोयले की चोरी के धंधे में लग जाते हैं और फिर कलकत्ता के सबसे बड़े गुंडे बन जाते हैं। लेकिन जैसा कि होता है, आग को बुझाने के लिए पानी जरूरी है। कलकत्ता में एसीपी सत्यजीत सरकार यानी irrfan khan आता है। निर्देशक ने यहाँ बाला और विक्रम की दोस्ती और दुश्मनी दिखाई है। उनकी दोस्ती का कारण आप समझ न सके, परंतु दुश्मनी का कारण लड़की होती है, जिसे देखते ही दोनों के दिल की घंटियां बज जाती हैं। वह प्यार में राजेश खन्ना बनना चाहते हैं, लेकिन जल्दी ही कहानी में ट्विस्ट और टर्न आते हैं जो बहुत कमज़ोर हैं। एक दूसरे पर जान छिड़कने वाले दोस्त अचानक जान के दुश्मन बन जाते हैं। हिंदी सिनेमा के दर्शकों के लिए इसमें कुछ नया नहीं है। फिल्म का यह हिस्सा बेहद उबाऊ है और आप बीच में अच्छी खासी नींद भी निकाल सकते हैं। फिल्म के इस हिस्से में अर्जुन कपूर और रणबीर के हिस्से बहुत ही ऊटपटांग अदाकारी करने का काम आया है और उन्होंने इसे निभाया भी है। फिल्म में मौलिकता गायब है। इसका एक कारण यह भी है कि यह बीते जमाने की कहानी कह रही है और उस जमाने की बहुत अच्छी फिल्में आप पहले ही देख चुके हैं। अर्जुन कपूर के मुंह से एक पिटी पिटाई फिलॉसफी कहलवाई गई है। ये ज़िंदगी मुझसे चाहती क्या है, जब इंसान बनने की कोशिश करता हूँ मुंह पर कालिख पोत देती है। दर्शक को समझ नहीं पड़ता कि आखिर डायरेक्टर उनसे चाहता क्या है, सिर्फ उनका पैसा। इसलिए बिना किसी इतिहास बोध और राजनीतिक चेतना के कहानी को उसने कलकत्ता जैसे ऐतिहासिक महानगर की छाया में खड़ा कर दिया।
फिल्म पर निर्देशक की पकड़ ढीली है और कहानी सुस्त है, आप बेचैन होने लगते हैं। कहानी और संवाद भी अली अब्बास जफर के ही हैं। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी नहीं नजर आती। लेखक के रूप में आपको उनके पास शब्दों की कमी भी नजर आती है, क्योंकि तेवर शब्द का इस्तेमाल फिल्म में दर्जन भर बार जोर देकर किया गया है। तेवर वाले दो संवाद तो यही है। अब ये तेवर हमारे खून में है, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। और हो तो आप वर्दी वाले पर आपके तेवर हैं गुंडों वाले। एक बात और, जफर ने जहाँ जहाँ हिंसा दिखाई उन दृश्यों में कबूतर जरूर उड़ाए हैं। फिल्म में रणवीर सिंह और अर्जुन कपूर पर नया करते नहीं दिखे हैं। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर है। वैसे अभी उनके सामने लंबा करियर था, जबकि इरफान खान के द्वारा रोल का चुनाव केवल एक बड़े बैनर से जुड़ने का बहाना मात्र लगता है। यहाँ उनका अंदाज तो कायम है, लेकिन यह रोल उनके प्रशंसकों के लिए याद रखने जैसा नहीं है। प्रियंका सुंदर दिखी है, परंतु उनके किरदार को फिल्म से रोती हुई प्रियंका में तब्दील कर कमजोर कर दिया गया है। हद तो तब हो जाती है जब अंडरकवर पुलिस ऑफिसर नंदिता सेनगुप्ता बनी प्रियंका चोपड़ा का गुंडों पर दिल आ जाता है। वह कहते हैं, इनके काले रंग के पीछे मासूम दिल है, ये बच्चे हैं, हालात के मारे हैं। आश्चर्य की पूरी फिल्म में दोनों कहीं ऐसा काम करते नहीं दिखते कि मासूम लगे, बच्चे लगे। जहाँ तक कि हालात का सवाल है तो फिल्म में तो फिर सारे हालात के मारों को यही करना चाहिए जो यहाँ विक्रम और बाला कर रहे हैं। फिल्म की तुक अंडे और डंडे से खूब मिलती है। कई बार तो आपका मन इनका इस्तेमाल करने का होने लगता है। वैलेंटाइन डे के खास मौके पर यशराज बैनर की most wanted film Gunday release हो गई थी। फिल्म में रणवीर सिंह, अर्जुन कपूर और प्रियंका चोपड़ा लीड रोल में थे। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी यह फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी, लेकिन खास छाप छोड़ने में नाकामयाब रही थी। गुंडे ऐसे दो अनाथ बच्चों विक्रम यानी रणवीर सिंह और बाला यानी अर्जुन कपूर की कहानी है, जिन्हें परिस्थितियों से मजबूर होकर गुंडा बनना पड़ता है। जब उन्हें 12 साल की उम्र में ज़िंदगी बचाने के लिए पहली बार भागना पड़ा, तब दुनिया ने उन्हें रिफ्यूजी कहा। बात साल 1971 के आसपास की है, जब बांग्लादेश के वार के दौरान उन्हें दौड़ते भागते कोलकाता आना पड़ा। देखते ही देखते दोनों कोलकाता के सबसे बड़े गुंडे बन गए। वैसे फिल्म की कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इन दोनों के खिलाफ सरकार के पास कोई ठोस सबूत नहीं होता। एसीपी सत्यजीत सरकार यानी इरफान खान को गुंडों को पकड़ने के लिए भेजा जाता है। इधर विक्रम और बाला की मुलाकात कैबरे डांसर नंदिता यानी प्रियंका चोपड़ा से होती है। पहली नज़र में दोनों नंदिता को दिल दे बैठते हैं। एक तरफ दोनों गुंडे प्यार में डूबे हुए हैं तो दूसरी ओर इनके खिलाफ एसीपी सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। प्यार, दोस्ती और मारधाड़ के साथ फिल्म एंड तक पहुंचती है। फिल्म में एसीपी यानी इरफान खान गुंडों को पकड़ पाते हैं या नहीं और नंदिता गुंडों में से किसकी होती है, यही इस फिल्म में दिखाया गया है। एक्टिंग की बात करें तो अर्जुन और रणवीर दोनों की ही फिल्म में कोई खास केमिस्ट्री देखने को नहीं मिली। दोनों ने फिल्म में अपने रोल को सिर्फ निभाया है। हाँ, कहीं कहीं पर दोनों ने अच्छी एक्टिंग जरूर की है। प्रियंका चोपड़ा ने किसी भी फिल्म में पहली बार कैबरे डांसर का रोल प्ले किया था। यहाँ पीसी की एक्टिंग और खासकर उनका अंदाज दर्शकों को उनकी ओर अट्रैक्ट करता है। हमेशा की तरह इस बार भी इरफान ने अपने रोल को बखूबी निभाया है। गुंडे का म्यूजिक ठीक ठाक है। फिल्म का म्यूजिक सोहेल सेन ने कंपोज किया है, जबकि लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के।
फिल्म के सभी भी गानों में तूने मारी एंट्रियां सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। रणबीर अर्जुन का ब्रोमांस देखते फिल्म के दो सॉन्ग जश्न इश्क और टाइटल सॉन्ग भी अच्छे हैं। हालांकि फिल्म का सैड सॉन्ग सैया और रोमांटिक सॉन्ग जिया छाप छोड़ने में सफल नहीं रहे हैं। वहीं फिल्म में प्रियंका का कैबरे नंबर आपको झूमने पर मजबूर कर सकता है। मेरे ब्रदर की दुल्हन के साथ अपनी दूसरी डायरेक्शियल वेंचर में अली अब्बास जफर अपनी पकड़ नहीं बना पाए हैं। फिल्म का डायरेक्शन फिल्म की सबसे कमज़ोर कड़ी लगता है। तीनों ही सितारों से खासी मेहनत करवाई है, लेकिन वो मेहनत रंग लाएगी या नहीं यह कहना मुश्किल है। कुल मिलाकर कहा जाए, अगर आप इस वीकेंड फ्री हैं तो आप इस रोमांटिक और एक्शन मूवी को देखें। अगर आपका खास प्लान बनाकर मूवी को देखना चाहते हैं तो शायद आप निराश हो सकते हैं। दोस्ती दुश्मनी की चटक कहानी यशराज फिल्म्स की अली अब्बास जफर द्वारा निर्देशित फिल्म गुंडे देखते समय आठवें दशक की फिल्मों की याद आना मुमकिन है। यह फिल्म उसी पीरियड की है। निर्देशक ने दिखाया भी है कि एक सिनेमाघर में जंजीर लगी हुई है। यह विक्रम और बाला का बचपन है। वो बड़े होते हैं तो मिस्टर इंडिया दिखते हैं। हिंदी फिल्में भले ही इतिहास के रेफरेंस से आरंभ हो और एहसास देती हुए सिनेमा को रियल टच दे रही हैं। कुछ समय के बाद सारा सच बाहर आ जाता है। रह जाते हैं कुछ किरदार और उनके प्रेम, दुश्मनी, दोस्ती और बदले की कहानी। गुंडे की शुरुआत शानदार होती है। बांग्लादेश के जन्म के साथ विक्रम और बाला का अवतरण होता है। स्वयं श्याम तस्वीर में सब कुछ रियल लगता है। फिल्म के रंगीन होने के साथ साथ यह रियलिटी खो जाती है। फिर तो चटकदार गाढ़े रंगों में ही दृश्य और ड्रामा दिखाई पड़ते हैं। लेखक निर्देशक अली अब्बास जफर ने विक्रम और बाला की दोस्ती की फिल्म कहानी गढ़ी है। ऐसी मित्रता महज फिल्मों में ही दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब यह प्रेम या किसी और की वजह से टूटती है तो अच्छा ड्रामा बनता है। दोस्ती में एक दूसरे के लिए जान देने की कस्में खाने वाले दुश्मनी होने पर एक दूसरे की जान लेने पर उतारू।